Hey guys, welcome. तो आज के वीडियो में हम लोग अपने Compiler Design की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए phases of Compiler को डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले की वीडियो में भी हमने phases of Compiler को डिस्कस किया था, लेकिन आज हम लोग इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे एक example के साथ। ऑलराइट, तो वीडियो शुरू करने से पहले गाइज मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को अभी से लाइक कर दे। गाइज वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को क्वेश्चन प्रोवाइड करूँगी, तो उस क्वेश्चन को आप लोग जो है आंसर जो है आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना। ऑलराइट, तो इसी के साथ हम लोग जो है अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक है आज का phases of Compiler. गाइज हम लोग जानते हैं कि Compiler में क्या होता है, हम लोग का हाई लेवल लैंग्वेज जो है हम लोगों को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करके देता है हम लोग का Compiler. तो हम लोग phases of Compiler अपनी फर्स्ट वीडियो में भी पढ़े थे। तो हम लोग जानते हैं कि Compiler के जो है छः फेजेस होते हैं, जो होते हैं lexical analyser, syntax analyser, semantic analyser, intermediate code generator, code optimiser और कोड जनरेटर। ऑलराइट, तो ये छः फेजेस होते हैं और इन छः फेजेस के साथ जो है हमारा सिंबल टेबल और एरर हैंडलर जो है सभी फेजेस के साथ जो है इंटरेक्ट करता है। ऑलराइट, तो ये बेसिक ये जो सिंबल टेबल और एरर हैंडलर जो है ये एक हम लोग कह सकते हैं कि ये एक सॉफ्टवेयर है या फिर सम रूटीन्स हम लोग कह सकते हैं जो हर एक फेज़ के साथ इंटरेक्ट करता है। सिंबल टेबल भी हम लोग पहले की वीडियो में पढ़ चुके हैं। एक्चुअली ये क्या है ना, ये एक डेटा स्ट्रक्चर है जो हमारे प्रोग्राम में जो हमने यूज़ किया है अपना आइडेंटिफायर, वो इसको स्टोर करता है और उसके टाइप को स्टोर करता है। ओके, और एरर हैंडलर अगर हमारे कोई भी फेज़ में कोई एरर आता है तो वो इससे डील होता है। ऑलराइट, तो सबसे पहला क्या है ना कि हाई लेवल लैंग्वेज आता है हमारा लेक्सिकल एनालाइजर में। लेक्सिकल एनालाइजर क्या करता है, लेक्सिकल एनालाइजर का काम है टोकन्स को जनरेट करना। तो हम लोग एक example लेते हैं अपना हाई लेवल लैंग्वेज का, उसके बाद देखते हैं लेक्सिकल एनालाइजर को उस हमारे हाई लेवल लैंग्वेज को टोकन्स में किस तरीके से जनरेट कर रहा है। ऑलराइट, तो गाइज ये हमारा जो है एक example है हाई लेवल लैंग्वेज का, position equal to initial plus rate into sixty. तो ये हाई लेवल लैंग्वेज का जो हमने जो जो हमने प्रोग्राम लिखा था वो हमने उसमें से एक लाइन लिया है। ये जो है हमारा हाई लेवल लैंग्वेज सबसे पहले जाएगा लेक्सिकल एनालाइजर में। ओके, तो जैसे ही हमारा हाई लेवल लैंग्वेज का जो सोर्स प्रोग्राम है वो लेक्सिकल एनालाइजर में जाएगा। लेक्सिकल एनालाइजर क्या करेगा, हमारे प्रोग्राम को कैरेक्टर बाय कैरेक्टर स्कैन करेगा। ऑलराइट, जब lexical analyser character by character इसको स्कैन करेगा तो ये जनरेट क्या करता है, ये टोकन्स को जनरेट करता है, क्योंकि ये लेक्सिकल एनालाइजर जो है स्कैन कर रहा है, इसीलिए इसको स्कैनर भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, इसको क्या बोलते हैं, स्कैनर। ओके, तो ये स्कैनर का काम कर रहा है।
ओके, तो गाइज ये जो लेक्सिकल एनालाइजर टोकन्स जो जनरेट कर रहा है ना, तो ये हमारे हाई लेवल लैंग्वेज में क्या है, सबसे पहले पोजीशन जो कि एक आइडेंटिफायर है, फिर इक्वल टू एक ऑपरेटर है, फिर इनिशियल ये भी एक आइडेंटिफायर है, फिर प्लस एक ऑपरेटर है, फिर रेट ये एक आइडेंटिफायर है, मल्टीप्लाई का सिंबल ये एक ऑपरेटर है, और सिक्सटी ये एक कांस्टेंट है। तो टोकन्स जो है अलग अलग काइंड के हैं। जो हमारा टोकन्स है पहला वो आइडेंटिफायर, ये भी एक टोकन्स है, ये जो असाइनमेंट ऑपरेटर है ऑपरेटर भी एक टोकन्स है, मल्टीप्लाई जो ऑपरेटर है वो भी एक टोकन है, सिक्सटी हमारा कांस्टेंट है वो भी एक टोकन है। और अगर यहाँ पे सेमी सेमी कॉलन रहता तो सेमी कॉलन क्या है, एक स्पेशल कैरेक्टर है, स्पेशल सिंबल है, तो वो भी एक तरह का टोकन्स है। तो लेक्सिकल एनालाइजर क्या करेगा, इन सभी को अलग अलग टोकन्स में जो है डिवाइड कर देगा। तो यहाँ पे क्या होगा ना, ये पोजीशन जो है ये हो जाएगा आइडेंटिफायर वन, फिर उसके बाद इक्वल टू का सिंबल है तो इक्वल टू, फिर उसके बाद इनिशियल है आइडेंटिफायर टू, फिर प्लस का सिंबल, फिर आइडेंटिफायर थ्री, फिर मल्टीप्लाई का सिंबल, और ये सिक्सटी कांस्टेंट है तो ये सिक्सटी इस तरीके से लिख दिए। तो ये लेक्सिकल एनालाइजर क्या किया, इस तरीके सीरीज ऑफ टोकन्स को जनरेट कर रहा है। इसके साथ क्या करता है, ये जो हमारे प्रोग्राम्स में से जो वाइट स्पेसेस है और जो कमेंट्स होते हैं उसको रिमूव करता है। ऑलराइट, तो गाइज लेक्सिकल एनालाइजर क्या किया, हमारा टोकन्स को जनरेट किया। स्कैनर बोलते हैं क्योंकि ये हमारे जो हाई लेवल लैंग्वेज को जो है स्कैन करता है और वाइट स्पेसेस और कमेंट्स को रिमूव करता है। इसके बाद जो हमारा सिंटेक्स एनालाइजर है, इसका काम क्या है, जो लेक्सिकल एनालाइजर जो टोकन्स दे रहा है वो एज एन इनपुट लेगा और इसका काम क्या है ना, ये हम लोगों का parse tree को जनरेट करता है, इसीलिए इस फेज़ को पार्सर भी कहते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं पार्सर। ऑलराइट, तो इसको स्कैनर बोलते हैं, इसको पार्सर बोलते हैं क्योंकि ये फेज़ जो है parse tree को जनरेट करता है। और अगर सिंटेक्स एनालाइजर जो है कोई करेक्ट parse tree को जनरेट नहीं कर पाया तो वो एरर शो कर देगा। इसके अलावा हमारा जो सिंटेक्स एनालाइजर है वो क्या करता है, वो चेक करता है whether the these tokens are in correct order और not according to their grammar. Okay, actually every programming language should have some dedicated grammar and every grammar will have some set of production rules. Okay, तो ये क्या कर रहा है, बेसिकली हमारा टोकन्स को parse tree में जनरेट कर रहा है। अब example में देखते हैं। ओके, तो ये जो हमारा टोकन्स है ये हमारा जाएगा सिंटेक्स एनालाइजर में, और सिंटेक्स एनालाइजर क्या करेगा, टो ये parse tree को जनरेट करेगा इस टोकन से। तो सबसे पहले क्या है, यहाँ पे देखिए आइडेंटिफायर थ्री मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी, तो इस तरफ से स्टार्ट करेंगे तो ईजी पड़ेगा। तो हम लोग क्या लिखें, मल्टीप्लाई का सिंबल है इस तरफ में, तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग मल्टीप्लाई, और इसके हम लोग इस तरीके से चाइल्ड लिख सकते हैं I D three, और इधर क्या है सिक्सटी।
ओके, तो अब ये एक हो गया, एक पार्ट हम लोग यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद ये पूरा क्या हो रहा है, ऐड कर रहा है आइडेंटिफायर टू को। तो यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं, ये क्या कर रहा है, ऐड कर रहा है आइडेंटिफायर टू को। तो अब ये पूरा हो गया। अब इसमें क्या है, असाइनमेंट ऑपरेटर है, देन आई डी वन। तो इसको क्या कर सकते हैं, ये इस तरीके से assignment operator then I D one. All right, तो इस तरीके से ये parse ट्री को जनरेट करेगा। आइडेंटिफायर वन जो है वो पोजीशन है। एक्चुअली ये पोजीशन क्या है, ये पोजीशन जो है ये रियल है, ये फ्लोट वैल्यू है, और सिक्सटी क्या है, ये एक इंटीजर है। ऑलराइट, तो इसको याद रखना है हम लोग को। तो ये इस तरीके से parse ट्री को जनरेट करेगा। ये है हमारा parse ट्री। अब ये क्या होगा, ये हमारा जो नेक्स्ट फेज़ है उसके लिए इनपुट हो जाएगा। तो अब नेक्स्ट फेज़ क्या है हमारा, सिमेंटिक एनालाइजर। तो गाइज अब ये parse ट्री सिमेंटिक एनालाइजर के लिए इनपुट हो जाएगा। और सिमेंटिक एनालाइजर क्या करता है, ये हमारे जो प्रोग्राम्स है जो हमने लिखे हैं उसको देखता है कि उससे कोई करेक्ट मीनिंग निकल करके आ रहा है या नहीं निकल के आ रहा है। ऑलराइट, तो ये हमारे parse ट्री को वेरीफाई करता है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग ये का, इसका काम क्या है, वेरीफाई कर रहा है parse ट्री को, वेरीफाई parse ट्री सिमेंटिकली। ठीक है, तो ये parse ट्री को ही वेरीफाई करके हम लोगों को जो है आगे बढ़ रहा है इंटरमीडिएट कोड जनरेटर में। तो ये यहाँ तक का जो फेज़ है ना, ये lexical analyser, syntax analyser, semantic analyser और इंटरमीडिएट कोड जनरेटर, एक्चुअली इसको हम लोग बोलते हैं फ्रंट एंड। इस वाले को यहाँ तक, इसको हम लोग बोलते हैं front end of compiler. Okay, और ये जो दोनों हैं इसको हम लोग बोलते हैं back end of compiler. Okay, ये जो होता है ये मशीन पे डिपेंड नहीं करता है, लेकिन ये जो दोनों है ये मशीन डिपेंडेंट होता है, ये मशीन के अकॉर्डिंग काम करता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं सिमेंटिक एनालाइजर क्या किया हमारे example में। तो गाइस जैसा कि हमने देखा कि सिमेंटिक एनालाइजर क्या कर रहा है, parse ट्री को वेरीफाई कर रहा है। तो हम लोग जानते हैं कि ये जो I D one, I D two, I D three जो है ये रियल है, मतलब फ्लोट वैल्यू है, और सिक्सटी जो है वो इंटीजर पार्ट है। तो ये क्या करेगा, कुछ इस तरीके से काम करेगा। इक्वल टू के इस तरफ में हमारा आई डी वन, फिर देन है इस तरफ में प्लस आई डी टू, फिर मल्टीप्लाई, फिर आई डी थ्री, और ये सारे जो है फ्लोट वैल्यूज़ है, लेकिन ये जो सिक्सटी है वो हमारा इंटीजर वैल्यू है। तो ये क्या करेगा, इसको इन टू फ्लोट कर देगा। ओके, तो सिक्सटी को क्या करेगा हमारा, इंट से फ्लोट कर देगा, या फिर इन टू रियल लिख सकते हैं हम लोग, या फिर इंट से फ्लोट जो भी। तो ये इस तरीके से जो है वेरीफाई करता है। इसके बाद नेक्स्ट फेज है हमारा इंटरमीडिएट कोड जनरेटर। तो गाइज इंटरमीडिएट कोड जनरेटर क्या करता है ना, हमारा सिमेंटिक एनालाइजर से इनपुट लेगा और थ्री एड्रेस कोड को जनरेट करके देगा। तो ये क्या जनरेट किया, थ्री एड्रेस कोड।
तो ये थ्री एड्रेस कोड को जनरेट करके देता है। हम लोग जानते हैं यहाँ तक का जो हमारा फेज़ है, फ्रंट एंड तो बोलते हैं इसको, इसको एनालिसिस फेज़ भी बोलते हैं, फर्स्ट वीडियो में हमने देखा था, और इसको बोलते हैं सिंथेसिस फेज़। तो analysis phase intermediate code generate करके देता है, मतलब वो थ्री एड्रेस कोड को जनरेट करके देता है। अभी थ्री एड्रेस कोड को हम लोग देखते हैं क्या होता है। ओके, तो इंटरमीडिएट कोड जनरेटर क्या कर रहा है, इनपुट ले रहा है और थ्री एड्रेस कोड को जनरेट कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पे इन टू फ्लोट है और इसमें जो है सिक्सटी है। ओके, तो ये इसको क्या करेगा, एक टेम्परेरी वेरिएबल में स्टोर कर देगा कुछ इस तरीके से। ये टी वन जो है एक टेम्परेरी वेरिएबल है और इसमें क्या हम लोग असाइन कर रहे हैं, इन टू फ्लोट सिक्सटी। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं इन टू फ्लोट और सिक्सटी। तो इसको हम लोग टी वन में असाइन कर लिए। तो ये तो बेसिकली अभी दो एड्रेस है, मैक्सिमम तीन एड्रेस हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। ओके, तो अब टी वन में क्या करें, मल्टीप्लाई करेंगे आइडेंटिफायर थ्री को। तो हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, आइडेंटिफायर मल्टीप्लाइड बाई ये टी वन, तो identifier three multiplied by T one और इसको असाइन कर दे रहे हैं एक और टेम्प्रेरी वेरिएबल टी टू में। तो अब ये पूरा हो गया यहाँ तक टी टू। अब क्या कर रहे हैं, I D to को में ऐड कर दे रहे हैं ये पूरा टी टू। तो I D to में ऐड कर दे रहे हैं हम लोग टी टू को, I D to में ऐड कर दिए टी टू को, तो इस ये पूरा हो गया। अब इस पूरे को असाइन कर दे रहे हैं हम लोग एक और टेम्परेरी वेरिएबल टी थ्री में। ओके, अब क्या है, असाइनमेंट ऑपरेटर है। अब इसको I D one को असाइन कर दे रहे हैं टी थ्री में, तो I D one assign T three. Okay, तो ये क्या है, इसी को बोलते हैं थ्री एड्रेस कोड। यहाँ पे देखिए ये एक दो तीन, तीन एड्रेस है, यहाँ पे भी तीन एड्रेस है, मैक्सिमम तीन एड्रेस है, मिनिमम दो एड्रेस है। ओके, एक एड्रेस तो हो नहीं सकता है। ओके, तो इस तरीके से जो इंटरमीडिएट कोड जनरेटर है ये इस तरीके से जो है थ्री एड्रेस कोड को जनरेट करके देता है। अब नेक्स्ट फेज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइज यहाँ पे हम लोगों का Compiler का एनालिसिस फेज़ जो है यानी कि फ्रंट एंड जो है कंप्लीट होता है और हम लोग बैक एंड की तरफ बढ़ते हैं जो कि मशीन डिपेंडेंट है, ये मशीन के अकॉर्डिंग काम करेगा। तो कोड ऑप्टिमाइज़र क्या करेगा, जो थ्री एड्रेस कोड को है वो एज एन इनपुट लेगा और इसको क्या करेगा ना, ऑप्टिमाइज़ कर देगा। ये नाम जो है सजेस्ट कर रहा है कोड ऑप्टिमाइज़र, ये जो कोड है इसको ऑप्टिमाइज़ कर देगा। ओके ओके तो कोड ऑप्टिमाइज़र क्या करेगा, ये थ्री एड्रेस कोड जो है जो इंटरमीडिएट कोड जनरेटर से इनपुट लेगा और ये जो फोर लाइंस में जो हमने कोड लिखा है इसको रिड्यूस करेगा। ओके, इसी को बोलते हैं कोड ऑप्टिमाइज़र, मतलब कोड को ऑप्टिमाइज़ कर देना। तो इसको रिड्यूस करके वो किस तरीके से लिख सकता है, यहाँ पे देखिए हम लोग लिख सकते हैं T one assign I D three multiplied by sixty point zero. तो हम लोगों ने क्या किया, ये वाला जो स्टेप है इसको हटा दिया, जो हमने टी वन में इन टू फ्लोट सिक्सटी को असाइन किया था, अब हमने डायरेक्ट सिक्सटी पॉइंट ज़ीरो लिख दिया, तो ये भी एक फ्लोट वैल्यू है। अब इस सिक्सटी को मल्टीप्लाई करके I D three में मल्टीप्लाई कर दी I D three से और इस पूरे को असाइन कर दिए टी वन में, तो ये पूरा जो है असाइन हो गया टी वन में। इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, I D to को, ये जो I D to है इसमें ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं इस पूरे को, मतलब I D to में ऐड कर दिए टी वन को, और किस में असाइन कर रहे हैं, असाइन कर रहे हैं इसको I D one में। ओके, तो इसको I D one में असाइन कर दिए। ओके, तो ये क्या हुआ ना, इससे हमारा जो फोर लाइंस ऑफ कोड जो हमने लिखा था ये ऑप्टिमाइज हो गया और रिड्यूस हो गया, हम लोग कह सकते हैं दो लाइन में। अभी भी ये थ्री एड्रेस कोड ही है, देखिए वन टू थ्री और यहाँ पे भी थ्री है, ये भी अभी भी थ्री एड्रेस कोड है, लेकिन ये जो है ऑप्टिमाइज थ्री एड्रेस कोड है। इसके बाद ये कोड जाएगा हमारा कोड जनरेटर के पास। ओके, तो कोड ऑप्टिमाइजर से हम लोग को आउटपुट क्या मिला, ऑप्टिमाइज्ड कोड। ओके, तो इस तरीके से आउटपुट मिल रहा है, ऑप्टिमाइज कोड मिला, और ये जाएगा कोड जनरेटर के पास, और कोड जनरेटर क्या करेगा, हमारा फाइनली जो टारगेट कोड है, यानी कि जो हमारा फाइनली लो लेवल लैंग्वेज जो है वो जनरेट करके देगा। ये जो है ये लो लेवल लैंग्वेज है, ये मशीन लैंग्वेज नहीं है। मशीन लैंग्वेज बाइनरी लैंग्वेज होता है जो ज़ीरो और वन का लैंग्वेज होता है। तो ये क्या करेगा ना, लो लेवल लैंग्वेज देगा, जैसे कि असेंबली लैंग्वेज, असेंबली लैंग्वेज भी एक लो लेवल लैंग्वेज है, लेकिन ज़ीरो और वन वाली लैंग्वेज नहीं है। तो ये तो हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में भी पढ़ा था कि जो हमारा Compiler है वो लो लेवल लैंग्वेज देता है, फिर उसके बाद वो असेंबलर में जाता है, फिर लोडर और लिंकर में जाता है, उसके बाद हमारा मशीन कोड मिलता है। तो ये Compiler का पार्ट है, ये हम लोगों को लो लेवल लैंग्वेज जनरेट करके देगा। तो गाइज़ ये है हमारा कोड ऑप्टिमाइज़र का आउटपुट। इसके बाद मैं यहाँ पे लिख रही हूँ कोड जनरेटर का आउटपुट। ओके, तो ये क्या कर रहा है, हम लोगों को फाइनली जो हमारा लो लेवल लैंग्वेज है वो जनरेट करके दे रहा है। तो उसको हम लोग कैसे लिखते हैं, हम लोग के पास जो हमारे पास एक होता है, अगर हम लोग रजिस्टर वाइज लिखें तो अगर आप लोग को ये नहीं आ रहा है समझ में तो एक बार आप लोग बस इसको देख लें, आप लोगों को उसके बाद समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इसको लिखते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का जो है parse ट्री है, अगर आप लोग इसको देखें या फिर सिमेंटिक एनालाइजर वाले को देखें जो भी, तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हम लोग को लिखना होगा move F. Okay, basically assembly language में इसी तरीके से लिखते हैं मूव एफ, उसके बाद हम लोग लिख देंगे एक रजिस्टर are to, okay, फिर कॉमा दे देंगे, और ये क्या है, ये आइडेंटिफायर थ्री है, तो आइडेंटिफायर थ्री को हम लोग क्या कर रहे हैं, are to कर रहे हैं, तो I D three लिख दिए यहाँ पे। ओके, जो सबसे पहले हम लोग क्योंकि are to लिखे हैं तो मतलब जो रिजल्ट आएगा ना वो are to में स्टोर होएगा, तो I D three को हम लोग are to में असाइन कर दिए। इसको इसी तरीके से अगर हम लोग समझें तो इसका मतलब कि I D three को are to में असाइन कर दिए, तो ये जो हमारा अब I D three हुआ, अब इसको हम लोग are to consider कर रहे हैं। इसके बाद क्या है, हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिक्सटी से, तो यहाँ पे हम लोग एक होता है मल एफ यानी कि मल्टीप्लाई, और ये एफ का मतलब होता है फ्लोट, तो are to किसको मल्टीप्लाई करें, आई डी थ्री को, मतलब आर टू को और सिक्सटी को। तो सिक्सटी को हम लोग डायरेक्ट सिक्सटी नहीं लिखेंगे, हैश लगा के सिक्सटी पॉइंट ज़ीरो, क्योंकि हमने इसको फ्लोट में कन्वर्ट कर लिया था। तो अब ये क्या होगा, मल्टीप्लाई कर देगा आर टू को, मतलब आई डी थ्री को और सिक्सटी को, और रिजल्ट कहाँ पे स्टोर होगा, जो पहला हमने लिखा है आर टू उसमें, तो मल्टीप्लाई होगा और रिजल्ट फर्स्ट वाले में स्टोर होगा। तो ये पूरा का वैल्यू क्या हो गया, अब ये आर टू हो गया। अब क्या है, ऐड कर रहा है आई डी टू को। ओके, तो सबसे पहले तो ये आई डी टू है, इसको तो हम लोग को पहले मूव करना होगा, तो पहले मूव कर देते हैं आर वन में, किसको, आई डी टू को। तो आई डी टू को हम लोग आर वन में मूव कर दी, अब ये आर वन हो गया। अब आर वन ये है और आर टू ये है, इन दोनों को ऐड कर रहे हैं, तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं ऐड एफ। किसको ऐड कर रहे हैं हम लोग, हम लोग ऐड कर रहे हैं आर वन को और आर टू को, और हम लोग असाइन भी कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग लिख सकते हैं R two comma R one, तो वो आर टू में असाइन हो जाएगा, लेकिन हम लोग को आर वन में असाइन करना है, तो पहले R one then R two, तो आर वन आर टू को ऐड करो और आर वन में असाइन हो रहा है। ओके, उसके बाद असाइनमेंट ऑपरेटर देके आई डी वन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं मूव एफ, मूव एफ, और हम लोग यहाँ पे लिखेंगे I D one then R one. अभी ये पूरा क्या था, ये ऐड करने के बाद जो आया वो आर वन था, ये पूरा आर वन, आर वन को हम लोग असाइन कर दिए आई डी वन में, तो आर वन को आई डी वन में असाइन कर दिए मूव एफ से। ओके, तो ये है हमारा बेसिक जो हमारा टारगेट कोड है, जो लो लेवल लैंग्वेज है। तो कोड जनरेटर इस तरीके से कोड को जनरेट करके देता है। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को share ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। अगर आप लोगों ने गाइस अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऑलराइट, और जो क्वेश्चन मैं लास्ट में प्रोवाइड कर रही हूँ उसका आप लोग आंसर ज़रूर देना। वो क्वेश्चन एक तो एमसीक्यू रहेगा और दूसरा क्वेश्चन इस टाइप का एक क्वेश्चन रहेगा जिसका कोड जनरेटर में जो आउटपुट आएगा वो आप लोगों को बताना है। तो मैं चाहती हूँ सभी लोग इसका आंसर दें ताकि आप लोग का एक अच्छा सा रिविज़न हो जाए। ऑलराइट, तो thank you so much guys for watching this video.